सब्सक्राइब कीजिए बी न्यूज़ चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी दबाएं।
नमस्कार, मैं हूं जेपी पाल, आप देख रहे हैं बी न्यूज। uttar Pradesh के देवरिया में मझौली राज का इतिहास, इस इतिहास को जानने के लिए हमारी टीम उस जगह पे गई। स्थानीय लोगों से पूछताछ के बावजूद भी हमें कोई ठोस ठोस क्लू न मिला। वहां का इतिहास संतुष्ट जनक नहीं हुआ। हमारी टीम फिर पुनः निराश होकर के वापिस आई। वापिस आने के बाद जो कि इंटरनेट पे खोजबीन की, खोजबीन में वहां पे आर्यन तिवारी नाम के एक व्यक्ति ने अपने ब्लॉग में लिखा हुआ है। आइए जानते हैं विस्तार से उन्होंने क्या लिखा है इतिहास के बारे में और मझौली राज क्या है, मझौली राज का इतिहास क्या है। आर्यन तिवारी ने लिखा है, बचपन में मझौली राज के विषय में बुजुर्गों से कुछ सुना था। इतिहास में इसकी चर्चा मध्यवली के रूप में हुई है। अवध से पाटलिपुत्र तक मझौली राज फैला हुआ था। अल्लवंश की राजधानी के रूप में उल्लेख मध्यवली के रूप में हुआ है। तीन तरफ से यह गंडक नदी से घिरा होने के कारण राजधानी बनने के सर्वथा उपयुक्त था। यह बहुत बड़ा राज्य था, इसकी चर्चा बुजुर्गों से सुना था। इतिहास में कोई विशेष उल्लेख पढ़ने को नहीं मिला, इसलिए यह ब्लॉग लिखने की आवश्यकता महसूस हुई। उन्होंने मझौली राज के इतिहास में लिखा है, गोरखपुर से एक सौ सात किलोमीटर दूर सलेमपुर से भाटपार रानी जाने वाले रोड पर नदावर घाट के बाद मझौली राज स्थित है। पहले नदी नाव से पार करके ही मझौली राज जाना पड़ता था। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब जनता पार्टी के राज्य में मुख्यमंत्री राम नरेश यादव हुए तो इस पुल का उद्घाटन किले से किए थे। आज तक मझौली राज टाउन एरिया है, जो इतिहास में कभी यहाँ राजा बलभद्र नारायण मल्ल और उनके पूर्वजों का राजघाट हुआ करता था। राजा मल्ल और उनके पूर्वज आज भी यहाँ रहते हैं। इस पार परिवार द्वारा बनाया गया था मझौली राज कस्बा। यह कस्बा तीन तरफ से नदियों से घिरा है। भगवान राम के घर और ससुराल के बीच में है मझौली राज स्थित है। यह पास में ही सोहनाग में भगवान परशुराम का धाम स्थित है। और आगे लिखते हैं, इतिहास का डॉक्टर दानपाल सिंह के अनुसार बिसेन वाटिका में उल्लेख है कि अयोध्या के राजा मर्यादा पुरुषोत्तम राम के समय में इस स्थान का नाम इतिहास में मध्यवलिया मिलता है। इसे मध्यवलिया इसलिए कहा जाता है कि क्योंकि जनकपुर पटना बिहार स्थित माता जानकी के मायके से उनकी ससुराल अयोध्या के बीच के मध्य में है। भगवान राम की बारात ने यहाँ कुछ पल विश्राम भी किया था। मझौली राज पर किसी भी वंश का स्थायी शासन नहीं रहा है। इस राज्य पर बार बार आक्रमण होते रहे हैं। जो सबल पड़ता यहाँ का शासक बन जाता था, परंतु राजभर शासकों का शासन मझौली राज पर समय समय पर उतार चढ़ाव के ज्यादा साथ ज्यादा समय तक रहा है। सर्वप्रथम इस क्षेत्र के कुषाण शासकों को संदेह खदेड़ कर दूसरी सदी के नागरिक शिवो वर्तमान राजभर ने यहाँ शासन किया। तदुपरांत चौथी सदी में समुद्रगुप्त ने अपने दिग्विजय के समय भार भारशिवों को परास्त करके यहाँ अपनी सत्ता कायम की थी, परंतु राजभर बैठे नहीं थे। मौका पाकर पुनः राजभरों ने मझौली पर कब्जा कर लिया। आठवीं सदी में राजभर शासक शिव विलास को हराकर राज विशेषण ने अपनी सत्ता कायम की। इस राजभरों की राजभरों को अपना राज्य चले जाने का मलाल कभी नहीं हुआ। कई दशकों बाद राजभरों ने संगठित होकर यहाँ के राजा को परास्त करके इस राज्य पर पुनः कब्जा कर लिया। तब से यहाँ राजभरों को राजभरों का शासन चलता आ रहा था। दसवीं बारहवीं सदी के प्रारंभ में यहाँ पर राजभर शासक शिवशरण यहाँ के राजा हुए। उन्होंने अपनी सैन्य शक्ति के बल पर अपने राज्य का विस्तार किया। अवध प्रांत में बारहवीं सदी में जब जगह जगह मुस्लिम शासकों का शासन हुआ तो मुस्लिम शासकों ने सत्ता संघर्ष के में राजभरों के कत्लेआम की घोषणा की। उस समय कुछ राजभर जान बचाने के लिए भागकर जंगलों का शरण लिए तो कुछ ने देश छोड़कर अन्य देशों का पलायन कर लिया। राजभरों की शक्ति कमजोर पड़ती गई। इसी उसी समय विषेन वंश के चालीसवीं पीढ़ी के राजा चक्रसेन उर्फ चक्रनारायण ने राजभर शासक शिवशरण के राज्य पर आक्रमण कर दिया और राजा शिवशरण को परास्त करके मझौली में अपना शासन कायम किया। इसी इसी इतिहासकार देवी सिंह मांडवा ने राजा चक्रनारायण का भगदा पर सत्ता वापस करने की घटना के इस प्रकार उल्लेख किया, कृपया अवलोकन करें। और आगे लिखते हैं, राजा साहब श्री अवशेष अवधेश नारायण मल्ल इस क्षेत्र से कांग्रेस पार्टी से विधायक का चुनाव जीत जाते थे। कई बार जीते भी थे। आम आदमी के मन भावन होती थी, हमसे वोट मांग रहा है, कांग्रेस का नाम और भावनात्मक भावनात्मक रूप चुनाव जीत जाते थे।